नमस्कार दोस्तों, स्वागताब का हमारे चैनल लास्ट एक्जाम ट्रriages पर जिसको आपको एक दम सही जानकारी है वही अप्लबत कुरुए जाती है अगर आप चाते हैं आपको हर बारे एकदम सही जानकारी मिले तो चैनल सब्सक्राइब जुरूर कर लेका है देखिए हम बात करने वाले हैं UPSC PET exam को लेकि, बड़ी update यहां से यह निकल किया रही है कि अभी इसका high court में case चल रहा है, और कब तक इसका जो आज आएगा वो भी मापको यहां पर बताने वाला हूं, उससे पहले यह आप सभी को बता कि 24 अगस्त को इसका exam होना है, लेकिन स तारिकों का जो है टकराओ हो रहा है, जैसे UP यह अपना SSC का हो गया, तो इस तरीके से बच्चे चाते हैं कि भी exam है, वो आगे होना चाहिए, तो अभी जो court में case इस पर चल रहा है, तो वो उसकी जो कोई doubt हो या कोई concept ना समझ में आए, बोर्ड हो या जै इनिट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो, उसका solution है फिलो एप, अपने doubt को किसी भी time कलियर करें in these three easy steps, सबसे पहले इस एप को play store या app store से डाउन्लोड कर लें, अपने phone number से easily sign up कर लें, अपने question का picture लें या उसे type करके submit कर लें, और फिलो आपको 60 second में, इंडिया के top experts से live call पे connect कर देगा, आपकी question में आप मैं कहना चाहते हैं कि bulb की power कितनी है, अगर bulb जो है, वो 220 voltage पर operate हो रहा है, इस battery का voltage है, वो आपको given है 220, तो ये आपको simple relation हो गया है, अब अगर को आपको all doubt है तो बताइए, तो सब्सक्राइए, तो सब्सक्राइब कर लें, एक प्रकार से सुनवाई है, वो चल रहे है और उसका result आना है, सुनवाई की जो एक प्रकार से गोशना होना है, कि भी सुनवाई में ये रहा, क्या आपका exam हो पोस्टपॉंड होगा या नहीं होगा, वो चीज आपकी तीन बज़े से पहले लगबग आप ये मान के चलो कि डाई बज़े तक आपका ये सुनवाई है, वो पूरी हो जाएगी, और डाई बज़े ये गोशना कर दी जाएगी, कि भी हाँ exam आपका पोस्टपॉंड होता है या नहीं होता, आपके देखो admit card है, वो आ चुके हैं, तो exam है, वो अब ज़ब तक देखिए, तेन बज़े तक पता चल जाएगा, उसके बाद अपनी त्यारी है, वो मतलब start कर देना भी है, लेकिन बहुत कम chance ये है कि भी exam हो प confirm पता चल जाएगा कि exam पोस्टपॉंड होगा या नहीं होगा, आगे के update के लिए बने रही है,